श्री भगवान बोले जो पुरुष कर्मफल का आश्रे न लेकर करने योग्य कर्म करता है, वो सन्यासी तथा योगी है और केवल अगनी का त्याग करने वाला सन्यासी नहीं है, तथा केवल क्रियाओं का त्याग करने वाला योगी नहीं है. हे अरजुन, जिसको सन्यास ऐसा कहते हैं, उसी को तू योग जान, क्योंकि संकल्पों का त्याग न करने वाला कोई भी पुरुष योगी नहीं होता है योग में आरूर होने की इच्छा वाले, मनंशील पुरुष के लिए योग की प्राप्ती में निश्काम भाव से कर्म करना ही हेतु कहा जाता है, और योगारूर हो जाने पर उस योगारूर पुरुष का जो सर्वसन कल्पों का अभाव है, वही कल्यान में हेतु कहा जाता है जिस काल में न तो इंद्रियों के भोगों में और नकर्मों में ही आसक्थ होता है उस काल में सरवसन कल्मों का त्यागी पुरुश योगरूर कहा जाता है अपने द्वारा अपना संसार समुद्ध से उध्धार करे और अपने को अधोगती में न डाले क्योंकि यह मनुष्य आप ही तो अपना मित्र है और आप ही अपना शत्रु है जिस जीवात्मा द्वारा मन और इंड्रियों सहित शरीर जीता हुआ है उस जीवात्मा का तो वहाप ही मित्र है और जिसके द्वारा मन तथा इंड्रियों सहित शरीर नहीं जीता गया है उसके लिए वहाफी शत्रू के सद्रिश शत्रुता में बर्तता है सर्दी गर्मी और सुक्त दुख आदी में तथामान और अपमान में जिसके अंतहकरन की वृत्तियां भलीभाती शांथ है ऐसे स्वाधीन आत्मावाले पुरुश के ग्यान में सच्चिदानंदगन परमात्मा सम्यक प्रकार से स्थित है अर्थात उसके ग्यान में परमात्मा के सिवान ये कुछ है ही नहीं जिसका अंतरकरन ग्यान विज्ञान सित्रिप्थ है जिसकी स्थिती विकार रहित है जिसकी इंड्रियां भलीभाती जीती हुई है और जिसके लिए मिट्टी, पत्थर और सुवर्ण समान है वह योगी युक्त अर्थात भगवत प्राप्थ है ऐसे कहा जाता है स्वार्थ रहित सबका हित करने वाला मित्र, वैरी, उदासीन, पक्षपातर हित, मध्यस्त दोनों और की भलाई चाहने वाला द्वेश्यों और बंधुगनों में, धर्मात्माओं में और पापियों में भी समान भाव रखने वाला अत्यन श्रेष्ट है मन और इंद्रियों सहित शरीर को वश में रखने वाला आशारहित और संग्रहरित योगी, अकेला ही एकांत स्थान में स्थित होकर आत्मा को निरंतर परमात्मा में लगाए शुदब भूमी में, जिसके उपर क्रमशह, खुशा, मृग्छाला और वस्त्र बिछे हैं, जो ना बहुत उचा है और ना बहुत नीचा, ऐसे अपने आसन को स्थिर स्थापन करके, उस आसन पर बैठकर चित और इंद्रियों की क्रियाओं को वश में रखते हुए, मन को कागर करके अंतरकरन की शुद्धी के लिए योग का अभ्यास करे, काया, सिर और गले को समान एवं अचलधारन करके, और स्थिर होकर, अपनी नासिका के अग्रभाग पर द्रिष्टी जमा कर, अन्य दिशाओं को न देखता हुआ, ब्रमचारी के वरत में स्थित, भयरित अथा भलीभाती शांत अंतरकरन वाला, सावधान योगी मन को रोक कर, मुझ में चित वाला और मेरे परायन होकर स्थित होए, वश्ट में किये हुए मन वाला योगी, इस प्रकार आत्मा को निरंतर मुझ परमेश्वर के स्वरूप में लगाता हुआ, मुझ में रहने वाल अंतर की पराकाश्था रूप शांती को प्राप्त होता है। जिस प्रकार वायुरहित स्थान में स्थित दीपक चलायमान नहीं होता, वैसी ही उप्मा परमात्मा के ध्यान में लगे हुए योगी के जीते हुए चितकी कही गई है। उसको जिस अवस्था में अनुभव करता है और जिस अवस्था में स्थित योगी परमात्मा के स्वरूप से विचलित होता ही नहीं। पर्मात्मा की प्राप्ती रूप जिस लाब को प्राप्त होकर उसे अधिक दूसरा कुछ भी लाब नहीं मानता और पर्मात्मा प्राप्ती रूप जिस अवस्था में स्थित योगी बड़े भारी दुख से भी चलायमान नहीं होता जो दुख रूप संसार के संयोग से रहित है तथा जिसका नाम योग है उसको जानना चाहिए वह योग न उक्ताई हुए अर्थात धैर्य और उत्साह युक्ट चित से निश्चेपूर्वक करना करता गया है संकल्प से उत्पन होने वाली संपूर्ण कामनाओं को निश्चेश रूप से त्याग कर और मन द्वारा इंद्रियों के समधाई को सभी और से भली भाती रोक कर क्रम क्रम से अभ्यास करता हुआ उपरती को प्राप्थ होता था धैर्य युक्ट बुद्धी द्वारा मन को परमात्मा में स्थित करके परमात्मा के सिवा और कुछ भी चिंतन न करे ये स्थिर्ना रहने वाला और चंचल मन जिस जिस शब्दादी विशय के निमित से संसार में विचरता है उस उस विशय से रोक कर यानि हटा कर इसे बार-बार परमात्मा में ही निरुध करे क्योंकि जिसका मन भली प्रकार शांध है जो पाप से रहित है और जिसका रजोगुन शांध हो गया है ऐसे इस सच्चिद अनंदधन ब्रहमक के साथ एकी भाव हुए योगी को उत्तमा अनंद प्राप्त होता है वपापरहित योगी इस प्रकार निरंतर आत्मा को परमात्मा में लगाता हुआ सुकपूर्वक परब्रम परमात्मा की प्राप्ति रूप अनंदधा अनंद का अनुभव करता है सर्वव्यापी अनंद चेतन में एकी भाव से स्थिती रूप योग से योगता आत्मा वाला तथा सब में संभाव से देखने वाला योगी आत्मा को संपूर्ण भूतों में स्थित और संपूर्ण भूतों को आत्मा में कल्पित देखता है जो पुरुष संपूर्ण भूतों में सब के आत्मरूप मुझवासुदेव को ही व्यापक देखता है और संपूर्ण भूतों को मुझवासुदेव के अंतरगत देखता है उसके लिए मैं अद्रिशन नहीं होता और वह मेरे लिए अद्रिशन नहीं होता जो पुरुष एक इभाव में स्थित होकर सम्पूर्ण भूतों में आत्मरूप से स्थित, मुझ सच्चिदानंद धन्वासुदेव को भजता है, वह योगी सब प्रकार से बरता हुआ भी मुझ में ही बरता है हे अरजुन, जो योगी अपनी भाती जैसे मनुश्य अपने मस्तक, हाथ, पैर और गुदादी के साथ ब्राह्मन, क्षत्रिय, शूद्र और मलेच्छादिकों का सा बरताव करता हुआ भी उनमें आत्मभाव अर्थात अपनापन समान होने से सुख और दुख को समान ही देख अपनी भाती सम देखना है, संपूल्म भूतों में सम देखता है और सुख अत्वा दुख को भी सब में सम देखता है, वह योगी परमश्रेष्ट माना गया है अर्जुन बोले है मधुसूदन, जो ये योग आपने समभाव से कहा है, मन के चंचल होने से, मैं इसकी नित्य स्थिती को नहीं देखता हूँ क्योंकि है श्रीकृष्ण, ये मन बड़ा चंचल, प्रमतन स्वभाववाला, बड़ा द्रिर और बल्वान है इसलिए उसको वश्मे करना मैं वायू को रोकने की भाती अत्यंत दुशकर मानता हूँ श्री भगवान बोले हे महाबाहो, नेसंदेह मन चंचल और कठिंता से वश्मे होने वाला है परंतु हे कुंती पुत्र अर्जुन, येह अभ्यास और वेराग्य से वश्मे होता है जिसका मन वश्मे किया हुआ नहीं है, ऐसे पुरुष द्वारा योग दुश्प्राप्य है और वश्मे किये हुए मन वाले प्रयतनशील पुरुष द्वारा साधन से उसका प्राप्थ होना सहज है, येह मेरा मत है अर्जुन बोले हे श्री कृष्ण, जो योग में श्रद्धा रखने वाला है, किन्तु सयमी नहीं है, इस कारण जिसका मन अंतकाल में योग से विचलित हो गया है ऐसा साधक योग की सिद्धी को अर्थाद भगवत साक्षात कार को न प्राप्थ होकर किस गती को प्राप्थ होता है हे महाबाहो, क्या वह भगवत प्राप्थी के मार्ग में मोहित और आश्वेरहित पुरुष्छिन भिन बादल की भाती दोनों और से भ्रष्ट होकर नश्ट तो नहीं हो जाता हे श्वी कृष्ण, मेरे इस संशय को संपूर्ण रूप से चेदन करने के लिए आप ही योग्य हैं, क्योंकि आपके सिवा दूसरा इस संशय का चेदन करने वाला मिलना संभव नहीं है श्री भगवान बोले हे पार्थ, उस पुरुष का न तो इस लोग में नाश होता है और न पर लोग में ही, क्योंकि हे प्यारे आत्मोधार के लिए अर्थात भगवत प्राप्ती के लिए कर्म करने वाला कोई भी मनुशित दुरगती को प्राप्त नहीं होता योग ब्रश्ट पुरुष, पुन्यवानों के लोगों को अर्थात स्वरगादी उत्तम लोगों को प्राप्त होकर, उन में बहुत वर्षों तक निवास करके फिर शुधा आचरन वाले श्रीमान पुरुषों के घर में जन्म लेता है अथ्वा वेराग्यवान पुरुष, उन लोगों में न जाकर ज्यानवान योगियों के ही कुल में जन्म लेता है, परंतु इस प्रकार का जो ये जन्म है, सो संसार में नहसंदे हत्यंत दुरलब है वहाँ उस पहले शरीर में संग्रह किये हुए बुद्धि संयोग को, अर्थात संबुधि रूप योग के संसकारों को अनायास ही प्राप्त हो जाता है, और है कुरुनंदन उसके प्रभाव से वह फिर पर्मात्मा की प्राप्ति रूप सिध्धी के लिए पहले से भी बढ़कर प्रयतन करता है वह यहाँ, वह शब्द से श्रीमानों के घर में जन्म लेने वाला योगब्रश्ट पुरुष समझना चाहिए श्रीमानों के घर में जन्म लेने वाला योगब्रश्ट पराधीन हुआ भी उस पहले के अभ्यास से ही नेसिंदे भगवान की ओराकर्शित किया जाता है तथा संबुधी रूप योग का जिग्यासु भी वेद में कहे हुए सकॉम कर्मों के फलको लंधन कर जाता है परंतु प्रयत्न पूर्वक अभ्यास करने वाला योगी तो पिछले अनेक जन्मों के संसकार बल से इसी जन्म में संसिध होकर संपूर्ण पापों से रहित हो फिर ततकाल ही परमगती को प्राप्थ हो जाता है योगी तपस्वियों से श्रेष्ट है शास्त्र ज्यानियों से भी श्रेष्ट माना गया है और सकॉम कर्म करने वालों से भी योगी श्रेष्ट है इससे है अर्जुन तू योगी हो संपूर्ण योगियों में भी जो श्रधावान योगी मुझे में लगे हुए अंतरात्मा से मुझे को निरंतर भजता है वह योगी मुझे परमश्वेष्ट मान्या है